हेलो स्टूडेंट, आज मुख्य परीक्षा संग्राम सीरीज के तहत फिलॉसफी अर्थात दर्शन शास्त्र में एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे हम डिस्कस करेंगे और वो है आपका इंडियन फिलॉसफी में द फिलॉसफी ऑफ न्याय अर्थात न्याय दर्शन। अगर हम cgpsc की बात करें तो इससे अब तक जो पूछे गए प्रश्न हैं वो आपके तीन प्रश्न अब तक पूछे गए हैं। प्रमा एवं अप्रमा के बारे में पूछा गया है और एक बार प्रश्न आया था अनुमान से। तो आज हम पूर्व में आए हुए प्रश्नों पर चर्चा करेंगे कि कैसे लिखा जाए और जो नए संभावित प्रश्न होंगे हम उस पर भी विचार करेंगे। अब न्याय फिलॉसफी में जो आपको अध्ययन करना है मुख्यतः वो है इसका ज्ञान मीमांसा। ठीक है, ज्ञान मीमांसा का मतलब होता है द थ्योरी ऑफ नॉलेज, और यहां पर ज्ञान को न्याय दर्शन में दो रूपों में दिया गया है, एक है आपका प्रमा और एक है अप्रमा। दो दो नंबर पे ये पूछा जाता है, चार नंबर पर दोनों पूछा जा सकता है कि प्रमा एवं अप्रमा से आप क्या समझते हो, उदाहरण सहित बताइए। तो इसी पे आपको ध्यान देना है, प्रमा एवं अप्रमा। तो प्रमा का मतलब होता है वैलिड नॉलेज और अप्रमा का मतलब होता है इनवैलिड नॉलेज। तो invalid knowledge and valid knowledge, उसे ही न्याय दर्शन में प्रमा एवं अप्रमा कहा गया है। और वैलिड इनवैलिड इसे हिंदी में यथार्थ ज्ञान और अप्रमा को अयथार्थ ज्ञान कहा गया है। तो सही और गलत का ये आधार नहीं, यहां पर जो आधार है वो है वैलिड और इनवैलिड का, यथार्थ एवं अयथार्थ ज्ञान। इसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक रस्सी है, रोप, और इस रस्सी को हम जहां पर थोड़ा लाइट कम है, प्रकाश कम है, तो अचानक देखने से ऐसा प्रतीत होता है कि वहां पर कोई सर्प है, कोई स्नेक है।
तो देखिए रस्सी के स्थान पर हमें क्या दिखाई दे रहा है? सर्प। तो यहां पर जो सर्प का ज्ञान है ये अप्रमा है, और जो रस्सी है ये यहां पर आपका प्रमा है। तो अगर हम वैलिड नॉलेज की बात करें तो वो है रोप, और जो इनवैलिड है वो है आपका सर्प। पर सर्प इसीलिए है क्योंकि वहां पर अवेलेबल था, वहां पर था क्या? रस्सी। तो इसको आप अच्छे समझ सकते हैं और लिख भी सकते हैं कि प्रमा का तात्पर्य है इस एग्जाम्पल में वो है रोप, और इस एग्जाम्पल में अप्रमा का एग्जाम्पल है आपका स्नेक, अर्थात क्या? सर्प। अब अप्रमा किस कारण से होता है तो न्याय दर्शन में इसकी तीन कैटेगरी बताई गई है। एक है भ्रम, एक है संशय और एक है तर्क, है ना, इल्यूशन, डाउट एंड आर्गुमेंट्स। तो ये तीन अप्रमा के टाइप्स बताए गए हैं, कारक बताए गए हैं, भ्रम, संशय एवं तर्क। भ्रम, इसको एरर भी कहते हैं, है ना, और एक संशय है और एक तर्क है। तो भ्रम और संशय तो आप समझ रहे हैं, डाउट एंड एरर। आर्गुमेंट क्या है? तो देखिए फिलॉसफी में, स्पेशली न्याय में, सत्य वो है, यथार्थ वो है जो किसी भी आर्गुमेंट से जिसे काटा ना जा सके, यानी जो नॉन कॉन्ट्रडिक्शंस है, यानी जिसमें किसी प्रकार का कोई आर्गुमेंट हो ही नहीं सकता, उससे हम प्रमा कहते हैं। पर यदि आप तर्क दे पाए तो तर्क देने से एक ही चीज को हम सिद्ध और असिद्ध दोनों कर लेते हैं, यानी जो तर्क द्वारा सिद्ध किया जाए वो आपका अप्रमा में आएगा, उसे हम प्रमा नहीं कह सकते। प्रमा वो है जो किसी भी दृष्टिकोण से उस सत्य को काटा ना जा सके। तो न्याय दर्शन में प्रमा अप्रमा बस यही है। तो प्रमा का तात्पर्य है यथार्थ ज्ञान से, रियल नॉलेज से। पर यहां पर इमेजिनरी या काल्पनिक नहीं है, यहां पर है वो अयथार्थ, नॉट रियल नॉलेज, जिसको हमने कहा है इनवैलिड नॉलेज या अप्रमा। तब ये परीक्षा में आएगा दो नंबर या चार नंबर के लिए, तो आपके पास कंटेंट है। न्याय दर्शन में के जो ज्ञान मीमांसा है, जो थ्योरी ऑफ नॉलेज है, उसके अंतर्गत आपके ज्ञान के दो रूप हैं, प्रमा एंड अप्रमा। प्रमा मतलब है वैलिड नॉलेज और अप्रमा का मतलब है इनवैलिड, अर्थात यथार्थ ज्ञान एवं अयथार्थ। अयथार्थ ज्ञान के तीन कारक है, भ्रम है, संशय है, तर्क है।
इसको आप एग्जाम्पल के माध्यम से भी एग्जाम में समझा सकते हैं। जैसे कि रस्सी है और वहां पर लाइट कम है, तो फिर हम लोग उसे समझ बैठते हैं क्या सांप। तो सांप समझना ये आपका अयथार्थ ज्ञान है, ये आपका इनवैलिड नॉलेज है। तो न्याय दर्शन में प्रमा अप्रमा को इसी युक्ति द्वारा समझाने का प्रयास किया गया है। अगर इसमें अंतर आएगा, परिभाषा आएगा, तो आप आसानी से इस चीज को समझा, बस इतना ही फ्रेम में आपका प्रमा और अप्रमा है। और इसका जो फ्रेम होगा वो दो नंबर से लेकर चार नंबर तक जाएगा, two and four, two and four, बस यही फ्रेम है आपका। अब प्रश्न ये उठता है कि हम जब अप्रमा में होते हैं तो फिर कैसे हम प्रमा तक पहुंचे, यानी इनवैलिड नॉलेज से कैसे हम वैलिड नॉलेज तक पहुंचे, इसको न्याय फिलॉसफी में प्रमाण सिद्धांत कहा जाता है, द थ्योरी ऑफ प्रमाण। और यहां से पीएससी एक क्वेश्चन पूछेगा। फ्रेम यहां पर निश्चित है, दो नंबर और चार नंबर का फ्रेम होगा। तो प्रमाण सिद्धांत, द थ्योरी ऑफ प्रमाण, ये न्याय का सबसे बड़ी फिलॉसफी है। और ये प्रमाण किसके लिए है? टू गेट वैलिड नॉलेज, अर्थात प्रमा की प्राप्ति के लिए न्याय दर्शन में प्रमाण सिद्धांत दिया गया है। और न्याय फिलॉसफी में आपके चार प्रकार के प्रमाणों की चर्चा हुई है, फोर टाइप्स हैं इसके, और ये चारों आपकी परीक्षा के प्रश्न हैं। पहला है प्रत्यक्ष, परसेप्शन कहते हैं इसको, चर्चा करेंगे इस पर। दूसरा है आपका अनुमान, जो पीएससी एक बार पूछ चुका है, इन्फेरेंस कहते हैं इसको। एक है आपका शब्द, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, टेस्टिमोनी कहते हैं। और एक लास्ट है आपका कंपैरिजन, अर्थात उपमान। तो आपके चार प्रमाण हैं और आपकी cgpsc में आगामी परीक्षा में ये प्रश्न है, टू एंड फोर, यही फ्रेम है। अनुमान प्रकार के साथ चार नंबर पे आया था, विथ एग्जाम्पल ये आठ नंबर पे भी बन सकता है, देखेंगे भी हम। शब्द max to max two to four जाएगा, उपमान भी आपका टू टू फोर है। अब हमको, हम इसको इसी रूप में डील करेंगे। तो प्रत्यक्ष मैक्स टू मैक्स दो नंबर पे आएगा। आइए देखते हैं प्रत्यक्ष या परसेप्शन किस प्रकार का प्रमाण है न्याय फिलॉसफी में।
प्रत्यक्ष या परसेप्शन। देखिए, ठीक, ये बना है दो वर्ड से हिंदी में, प्रतिधन अक्ष, यानी जो सामने प्रकट हो, जो आंखों के सामने हो, in front of your eyes. ये इसका मीनिंग है, डेफिनेशन नहीं है, आंखों के सामने। इसके लिए तीन चीज आवश्यक है। पहला, सेंस, यानी आपकी इंद्रियां, एक ऑब्जेक्ट, और सबसे इंपॉर्टेंट है इनमें डायरेक्ट कांटेक्ट। समझेगा, सेंस आपकी इंद्रियां हैं और जिसका आपको ज्ञान प्राप्त करना है वो आपका ऑब्जेक्ट है, और सबसे इंपॉर्टेंट है कि दोनों के बीच में डायरेक्ट कांटेक्ट होना चाहिए। तो इस प्रकार के भी प्रमाण को हम कहते हैं क्या? प्रत्यक्ष। राइट। प्रत्यक्ष के दो प्रकार होते हैं, लौकिक एवं अलौकिक, ऑर्डिनरी एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कहते हैं। प्रत्यक्ष के दो प्रकार हैं, लौकिक एवं अलौकिक। लौकिक प्रत्यक्ष वो हैं जिन्हें हम अपनी सामान्य इंद्रियों से अनुभव करते हैं। आपकी पांच इंद्रियां हैं, यानी जिसे आप देख सकते हैं, जिसे आप महसूस कर सकते हैं अपनी पांच इंद्रियों से, लौकिक विषय होना चाहिए, जैसे कि संसार है। अलौकिक जिसका प्रत्यक्ष डायरेक्ट नहीं होता, यहां पर आपका विषय होता है जैसे कि ईश्वर है, जैसे कि सुख और दुख है, और इनका जो अनुभव आप करते हैं वो आप करते हैं अपने सिक्स सेंस से, जिसे कहा जाता है क्या? मन। तो जो अलौकिक विषय है, स्वर्ग है, नरक है, सुख है, दुख है, ईश्वर है, इन सबका ज्ञान प्राप्त करते हैं मन के द्वारा। तो ये प्रत्यक्ष के दो प्रकार हुए। तो प्रत्यक्ष के लिए आवश्यक है कि इंद्रियों का उस वस्तु से या उस ज्ञेय पदार्थ से जिसका आपको ज्ञान प्राप्त करना है उसके साथ डायरेक्ट कांटेक्ट होना चाहिए, प्रत्यक्ष संपर्क, यानी इंद्रियों का साक्षात संपर्क ही कहलाता है आपका प्रत्यक्ष। तो ये दो नंबर और चार नंबर पे पूछा जा सकता है, इतना ही लिखना है आपको बस। अब आते हैं जो पीएससी पूछ चुका है और न्याय दर्शन का सबसे इंपॉर्टेंट जो लाइन है वो है अनुमान, इन्फेरेंस। अब ये क्या है देखिए, ये आठ नंबर तक पूछा जा सकता है। तो अनुमान दो शब्द से बना है हिंदी में, अनु प्लस मान। अनु का मतलब होता है पूर्व और मान का मतलब होता है ज्ञान। अर्थात ऐसा प्रमाण जो प्रीवियस नॉलेज अर्थात पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है उससे हम लोग अनुमान कहते हैं। अब ये पूर्व ज्ञान क्या है इसको समझिए एक उदाहरण के माध्यम से, और उस एग्जाम्पल को आपको एग्जाम में लिखना है। तो अनुमान के तीन तत्व होते हैं। There are three basic elements of अनुमान। समझिएगा क्या क्या होते हैं और उसे ही लिखना है आपको। तो पहला है, इसको हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं तो आपके लिए आसान होगा और वही देना है आपको। मान लीजिए कोई ऑब्जर्वर है, इसको हम लोग ज्ञाता कहते हैं, नोवर। ठीक, ये आप हैं, कोई व्यक्ति है ए, जो दूर से यह देखता है कि एक पहाड़ है, एक हिल है, दूर है उससे ऑब्जर्वर, और वो ये देखता है कि इस पहाड़ पर धुआं उठ रहा है, स्मोक। तो यहां पर जो ऑब्जर्वर है वह दूर से यह देख रहा है तो वो दूर से देख रहा है धुआं, यानी वो धुएं का कर रहा है प्रत्यक्ष, और प्रत्यक्ष करते हुए वह इस बात पर आता है चूंकि उस पहाड़ पर धुआं उठ रहा है, इसलिए वह निश्चित तौर पे यह कहता है कि उस पहाड़ पर क्या लगी है, आग। तो स्मोक है इसलिए यहां पर फायर है। अब क्वेश्चन ये है कि वो देख धुएं को रहा है और वो बता रहा है आग के बारे में, तो आग का तो वो प्रत्यक्ष नहीं कर रहा है, तो धुआं को देखकर वह ये बता रहा है कि पर्वत पर आग लगी है। तो ये जो पर्वत पर जो आग लगी है, जो आग का ज्ञान है, ये उसको कैसे प्राप्त हुआ? तो इसे ये प्राप्त हुआ क्योंकि इस ज्ञाता के पास एक पूर्व ज्ञान था। क्या पूर्व ज्ञान था? उसे बताया गया है कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है। तो उस ज्ञाता को, उस ऑब्जर्वर को पता था, एक कोटेशन, एक लाइन, एक संबंध कि जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है, इसको पता था। फिर जैसे ही उसने पहाड़ पर उठता धुआं देखा तो उसने तुरंत ये कह दिया कि पक्का उस पहाड़ पर क्या लगी है, आग। तो यहां पर जो आग का उसको नॉलेज मिला, ज्ञान मिला, यहां पर इस नॉलेज का जो ज्ञान, सॉरी, इस आग का जो ज्ञान मिला है उसका ये आधार है कि उसको पहले से पता था। ये जो पहले से पता था, जो वर्ड यूज कर रहा हूं मैं, एक रिलेशन है, ये एक संबंध है, और इस संबंध को न्याय दर्शन में व्याप्ति संबंध कहा गया है। तो आपसे एग्जाम में अलग से व्याप्ति संबंध क्या है यह पूछा जा सकता है। तो एक व्याप्ति संबंध है जिसे अनिवार्य एवं सार्वभौमिक माना गया है, इनवेरिएबल है और यूनिवर्सल है।
न्याय फिलोसफी में। अब ये रिलेशन आया कहां से? तो इस रिलेशन को अगर आप देखें इस एग्जाम्पल में तो आप समझ पाएंगे कि व्याप्ति is a relation in between this and that. और न्याय फिलोसफी में जो धुआं है जिसका हम अप्रत्यक्ष कर रहे हैं, इसे हेतु कहा जाता है। जहां पर देख रहे हैं उसे पक्ष कहा जाता है, और जिसका ज्ञान प्राप्त करें उसको साध्य कहा जाता है। तो व्याप्ति इज अ रिलेशन बिटवीन हेतु एंड साध्य इन न्याय द फिलोसफी। तो व्याप्ति संबंध हेतु और साध्य के बीच का एक इनहेरेंट, एक इनवेरिएबल, एक यूनिवर्सल रिलेशन है। और इसी रिलेशन के माध्यम से वो जो ऑब्जर्वर है वो ये जान पाया कि उस पहाड़ पर क्या लगी है, आग। तो जहां जहां धुआं है वहां वहां आग है। ये जो रिलेशन है इसे कहते हैं व्याप्ति रिलेशन, और इसे अनिवार्य और सार्वभौमिक माना गया, और ये उसे पता था पहले से, इसलिए उसने तो अब यहां पर जो उसने आग के बारे में जाना है, आग के बारे में जानना उसका एक क्या था, अनुमान। तो उसने अनुमान लगाया कि उस पर्वत पर क्या लगी है, आग, क्योंकि वो आग को प्रत्यक्ष नहीं कर रहा है, वो आग नहीं देख रहा है, वो देख किसको रहा है, धुएं को। और इसे यूनिवर्सल इसलिए कहा गया है या अनिवार्य, क्योंकि ये जो रिलेशन बना है ये भी बना है आपका ऑब्जर्वेशन से। पहली बार किसी ना किसी ने ये चीजों को देखा होगा कि भाई धुआं उठ रहा है, तो फिर वो पास गया होगा, पास जाकर देखा होगा क्या है वहां पर आग। ऐसा कई लोग देखे होंगे। तो बहुत लोगों का जो अनुभव है तब जाकर वो एक यूनिवर्सल रिलेशन बन पाया, और उसी यूनिवर्सल रिलेशन के कारण ही वो जो व्यक्ति है वह ये जान पाया कि उस हिल पर फायर है, अर्थात उस पर्वत पे क्या है, आग। तो यही है आपका अनुमान। तो अनुमान न्याय दर्शन में पूर्व ज्ञान पर आधारित होता है। वह पूर्व ज्ञान हेतु और साध्य के बीच के एक अनिवार्य संबंध को कहते हैं, और उस संबंध का नाम है क्या आपका, व्याप्ति संबंध। आप एग्जाम में बकायदा ये धुआं और आग, स्मोक एंड फायर के रिलेशन को आप समझाएंगे। दो नंबर चार नंबर पर आराम से ये प्रश्न लिखा जा सकता है। क्लियर? तो बहुत ही इजी है ये, पर थोड़ा सा टेक्निकल भी है। तो अब ये फ्रेम हो गया, अनुमान किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाएं, तो I think you are capable. तो फ्रेम है दो और चार नंबर पे। दो नंबर पे आए तो केवल परिभाषा बताना है, और अगर चार नंबर पे आए तो फिर वहां पर आपको डिस्कस करना है स्पेशली यह व्याप्ति संबंध। तो ये हो गया आपका दो। इसी प्रकार एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिलॉसफी है न्याय की, वह है इसका तीसरा प्रमाण, वह है आपका शब्द।
टेस्टिमोनी। अब ये क्या है, है ना, गवाही भी कहते हैं टेस्टिमोनी मतलब। तो अब देखिए क्या है, एकदम सिंपल सा है, दो नंबर पे तुरंत समझ आएगा। दो वर्ड है यहां पर, आप्त पुरुष एवं आप्त वचन। तो सबसे पहले हम यहां पर जानेंगे कि इस आप्त का मीनिंग क्या है। तो आप्त का मतलब होता है क्रेडिबल, विश्वसनीय, जिस पर आप ट्रस्ट कर सकते हो। जैसे एक शिक्षक से आप ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, आप शिष्य हैं, तो एक शिष्य के लिए शिक्षक से ज्ञान प्राप्त करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है कि उस शिष्य का शिक्षक पर विश्वास होना चाहिए कि शिक्षक जो कुछ भी कहेगा, जो उसके वचन होंगे वो वचन ज्ञान के रूप में होंगे, और उस शिष्य अपने शिक्षक के हर एक वचन को ज्ञान के रूप में स्वीकार करेगा, क्योंकि उस शिष्य की नजरों में शिक्षक विश्वसनीय है। तो हम और आप अपने जीवन में जो कुछ भी नॉलेज गेन किए हैं वो इसी टेस्टिमोनी शब्द पर आधारित है। पर इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि क्रेडिबल पर्सन होना चाहिए, वह व्यक्ति विश्वसनीय होना चाहिए जिस पर हम ट्रस्ट कर सकें। अगर हम फिलॉसफी का एग्जाम्पल लें तो यहां पर हम एग्जाम्पल लेते हैं जनरली, वो है पुरोहित का, पृष्ठ का। धार्मिक क्रियाकलापों के लिए हम लोग बुलाते हैं किसको? पुरोहित को। पुरोहित आते हैं, शास्त्रों के आधार पर वो कथा करते हैं, है ना, धार्मिक क्रिया विधि करते हैं, और जो कुछ भी पंडित जी या पुरोहित कहते हैं हम उसको सत्य मानते हैं, उसका अनुसरण करते हैं, क्योंकि हमारे दृष्टिकोण से ये जो पुरोहित है वो विश्वसनीय है, अर्थात आप्त व्यक्ति है। तो पूरा जो टेस्टिमोनी है वो डिपेंड करता है क्रेडिबिलिटी पर, विश्वसनीयता पर। यू आर ट्रस्ट, अगर आपके लोग ट्रस्ट करते हैं तो आपके कहे गए स्टेटमेंट पे भी ट्रस्ट करेंगे और उसे ज्ञान के रूप में स्वीकार करेंगे। बस यही एक लाइन है इसमें। अब आते हैं चौथे पर, और ये है आपका उपमान। अगर आप हिंदी में उपमा अलंकार पढ़े होंगे तो वहां उपमेय और उपमान इन शब्दों का प्रयोग है ना, ये कंपैरिजन है, कंपैरिजन, ठीक, एनालॉगी भी कहते हैं। देखिए क्या है ये, समझिएगा एग्जाम्पल से और फिर उसे शब्दों में लिखने का प्रयास करिएगा। मान लीजिए कोई व्यक्ति है ए, जो घूमने के लिए जंगल जा रहा है, फॉरेस्ट जा रहा है, और उसकी मुलाकात रास्ते में होती है उसके एक फ्रेंड से बी से। फिर बी ए से पूछता है कि तुम कहां जा रहे हो, तो वो बताता है कि मैं जंगल जा रहा हूं। ओके, तो बी कहता है कि यदि आप जंगल जा रहे हो तो इस मौसम में वहां पर आपको मिलेगी नीलगाय, वाइल्ड काउ। तो बी ए को सजेस्ट कर रहा है कि अगर आप जंगल जा रहे हैं तो वहां पर आपको नीलगाय मिलेगा। पर ए ने कहा कि यार मैंने तो कभी अपनी लाइफ में उसको देखा नहीं है, तो अगर वो सामने आ भी जाएगा तो मैं कैसे जान पाऊंगा कि वो नीलगाय है। तो बी ए को बताता है कि चिंता ना करो, अगर तुमने घर में गाय देखी है बस उससे तुम कंपेयर कर लेना, अगर गाय जैसा ही कोई पशु आपको दिखे तो आप समझ जाना कि वो नील गाय है। फिर ए गया और उसने फिर जंगल जाकर प्रत्यक्ष किया, मतलब अपनी आंखों से देखा, और जैसे उसने नील गाय को देखा वो एक सेकंड में पहचान गया, वो जान गया कि यही वाइल्ड काउ है। कैसे? जैसे नील गाय को देखा उसने कंपेयर किया काउ से, चीजें मिलती जुलती समझ आई, तो वो निश्चिंत हो गया कि जो मैं देख रहा हूं, जिसका प्रत्यक्ष कर रहा हूं, वो आपका नील गाय। तो यहां पर जो नील गाय का नॉलेज मिला है ए को, it's based on comparison with cow. तो यहां पर सादृश्यता यानी एक जैसे दिखने वाली जो दो वस्तुएं हैं उसके आधार पर हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, और न्याय फिलॉसफी में ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कंपैरिजन क्यों? क्योंकि हम कंपेयर कर रहे हैं नील गाय को किससे? गाय से, और ये मेरे को पता है। पर हाँ, यहां पर एक बात नोटिस करनी पड़ेगी कि यहां पर भी प्रत्यक्ष हो रहा है, घर बैठे बैठे ज्ञान नहीं है। वो जंगल गया है, उसने नील गाय को देखा है, हाँ वो नील गाय ही है ये वो जान पाया जब वो गाय से कंपेयर किया।
तब वो ये जान पाया कि ये नीलगाय है। तो यहां पर कंपेयर करके वो ज्ञान प्राप्त किया है, इसलिए इसको हम लोग कंपैरिजन या उपमान कहते हैं। तो ये आपके टू मार्क्स पर या फोर मार्क्स पर परीक्षा में पूछा जाएगा। तो आप एग्जाम्पल के साथ समझाएं फिलोसॉफी में तो नंबर अच्छे मिलेंगे। और ये वो एग्जाम्पल है जो ऑलरेडी दर्शन में ही दिए गए हैं। तो अब कुल मिलाकर अगर हम लोग कंक्लूजन देखें तो आप इस बात पे आएंगे कि न्याय में जो प्रमाण है वो आपके चार हैं, और एक तो क्वेश्चन फिक्स है, प्रत्यक्ष है, अनुमान है, शब्द है और आपका उपमान है। फ्रेम पता है टू एंड क्या फोर, बस उसके अकॉर्डिंग आपको अरेंज करना है। परसेप्शन, एंड कंपैरिजन। तो फ्रेम फिक्स है टू एंड फोर। इसके अलावा जो मैंने आपको बताया वैलिड एंड इनवैलिड नॉलेज, प्रमा एवं क्या अप्रमा। एक वीडियो कार्य कारण सिद्धांत पर होगा जिसमें मैं आपको न्याय, सांख्य और गौतम बुद्ध का प्रतिसमुत्पाद और अरस्तु का कारणता का सिद्धांत, ये सब लेकर आऊंगा मैं। तो वहां पर मैं स्पेशली चर्चा करूंगा न्याय दर्शन में असत्कार्यवाद का। तो एक टॉपिक और है न्याय में जिसे हम कहते हैं असत्कार्यवाद। ये एक्चुअल में कार्य कारण सिद्धांत है और फिलॉसफी में बड़ा रोल है। थ्योरी ऑफ कॉशन कहते हैं इसको, कॉज इफेक्ट थ्योरी।
तो ये भी आपको देखना होगा, ये चार से आठ नंबर पर पूछा जाता है। मैं आपको आज की वीडियो में यह बता देता हूं कि पूरे दर्शन में ये कार्य कारण सिद्धांत कहां कहां पर है, तो इनको एक साथ पढ़िएगा। और हर साल पीएससी एक क्वेश्चन बनाएगा, कॉज एंड इफेक्ट, कार्य एवं कारण सिद्धांत। तो ये पूरी फिलॉसफी में आपको चार जगह पढ़ना है। CGPSC के अकॉर्डिंग सांख्य फिलॉसफी में इसे सत्कार्यवाद कहते हैं, आ, न्याय फिलॉसफी इसे असत्कार्यवाद कहते हैं। तो एक साथ स्टडी करेंगे हम इनका, ताकि दोनों को एक रेफरेंस में पढ़ पाए। और सबसे इंपॉर्टेंट फॉर CGPSC जो हर साल आ रहा है वो है प्रतीत्यसमुत्पाद का सिद्धांत। ये आपका बौद्ध धर्म का है, बुद्धिज्म का है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और ये भी इसी कैटेगरी में आता है। और एक आपको वेस्टर्न फिलोसफी में पढ़ना है एरिस्टोटल का, वो है अरस्तु, और इसका नाम ही कारणता का सिद्धांत है, द थ्योरी ऑफ कॉशन है। एक पर्टिकुलर नाम नहीं है इसका, तो आपको पढ़ना है। और हर साल पीएससी यहां से प्रश्न पूछ रहा है। इसका फ्रेम फोर टू एट रखेंगे। अगर आप फोर पे प्रिपेयर किए हैं तो दो नंबर पे हम लोग काट सकते हैं, पर आठ नंबर तक हम जाएंगे। खासतौर पे बौद्ध धर्म का जो प्रतिसमुत्पाद है ये दो चार आठ तीनों में पूछा गया है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। असत्कार्यवाद भी आठ नंबर पर पूछा जा सकता है। अरस्तु का कारणता सिद्धांत ये भी फोर टू एट का फ्रेम होगा। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसकी चर्चा हम अपने अगले वीडियो में करेंगे, जहां पर टॉपिक ही रहेगा पूरे दर्शन में कार्य कारण सिद्धांत, द थ्योरी ऑफ कॉशन या कॉज इफेक्ट थ्योरी, जिसके अंतर्गत आपको मैं चार चीज बताऊंगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के लिए: सत्कार्यवाद, असत्कार्यवाद, प्रतिसमुत्पाद और अरस्तु का specially the theory of causation अर्थात कारणता का सिद्धांत। Thank you.